Dhruv rathee की बात बिल्कुल ठीक है, अधिक से अधिक वोट दीजिए और देश को बचाइए। ठीक है, अगर आपने अपील की है बहुत अच्छी बात है। आपका पिछला वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें कैंडिडेट की एजुकेशन क्या है, पढ़ा लिखा है कि आपराधिक मुकदमे है नहीं है। अब विश्लेषण करते हैं इस बात पे, अधिक से अधिक वोट देकर के क्या देश को बचाया जा सकता है? सवाल है ये। हर प्रत्याशी को चुनाव लड़ने के लिए नामांकन पत्र भरते समय अपने और अपने परिवार के बारे में सारी जानकारी देनी होती है। उसे बताना होता है कि उसने कहां तक पढ़ाई की है, वो मैरिड है कि नहीं है, उसके पास कितने बच्चे हैं, कितनी चल अचल संपत्ति है, कितना उसने कर्ज लिया हुआ है, कितने मुकदमे उस पर चल रहे हैं, तमाम पूरा लिखा हुआ होता है, पूरा ब्यौरा देना होता है। और इसके बाद पार्टियों को भी उम्मीदवारों के बारे में ब्यौरा अखबारों में छपवाना पड़ता है ताकि आम लोग अपने उम्मीदवार के बारे में जान सके। अब सवाल यह है, उम्मीदवार के बारे में इतना सब जानने के बाद भी कुछ उससे होता है? मतदान करने का जो व्यवहार है मतदाता का, क्या वो प्रभावित होता है? क्या वह मतदान की अपनी प्राथमिकता इस आधार पर तय करता है कि उम्मीदवार कितना पढ़ा लिखा है, या फिर उसके ऊपर कितने आपराधिक मुकदमे चल रहे हैं, या उसकी संपत्ति कितनी है? यकीन मानिए ये सारी बातें वोटरों के लिए मैटर नहीं करती हैं। अधिकांश, जब मैं अधिकांश शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं तो उन्हीं के वोटों से सरकार बनती है, बिगड़ती है, चलती है। जब से हलफनामा देकर के सारी सूचना देने का जो एक नियम बना है, तब से संसद और विधानसभा आपराधिक छवि के सदस्यों की संख्या में इजाफा हो गया है और उसी प्रपोर्शन में करोड़पति और अरबपति सदस्यों की संख्या भी बढ़ी है। कर्जदार सा-, सांसदों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। हलफनामा देकर चुनाव लड़ने का नियम बनने के बाद 5 लोकसभा चुनाव हुए हैं। हर बार आपराधिक छवि वाले और करोड़पति सांसदों की संख्या लगातार बढ़ती गई है। 17वीं लोकसभा, जिसका कार्यकाल जून में समाप्त होगा, उसमें association for democratic reform ADR के मुताबिक 43% सांसद वो दागी हैं और 88% सांसद करोड़पति हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में 543 सीटों में से तीन दो सौ तैंतीस सीटों पर, यानी कि टोटल 43% सीटों पर ऐसे सांसद जीते हैं जिनके खिलाफ किसी भी ना किसी तरह का आपराधिक मुकदमा दर्ज है। एडीआर के मुताबिक 2009 और 2014 के मुकाबले 2019 में आपराधिक छवि रखने वाले सांसदों की संख्या में 44% की बढ़ोतरी हुई है। 159 यानी कि 29% तो ऐसे हैं सांसद हैं जिनके खिलाफ हत्या, बलात्कार, अपहरण जैसे गंभीर अपराध से जुड़े मुकदमे दर्ज हैं। सोचिए, मुकदमे के बारे में जानकारी देने का नियम बनने के बाद से आपराधिक छवि वालों की जो संख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है। इसी तरह 2009 में हुए लोकसभा चुनाव में 58% करोड़पति सांसद जीते थे। अब 2019 में आ जाइए, 2019 में करोड़पति सांसदों की जो संख्या बढ़कर के 88% हो जाती है, 58 से 88%, 10 साल में 30% बढ़ जाते हैं, इजाफा हो जाता है। अब शिक्षा की बात करते हैं, उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। 17वीं लोकसभा में 128 यानी कि 24% सांसद ऐसे हैं जिन्होंने हलफनामे में बताया है कि वो सिर्फ ना बारहवीं तक पढ़े हैं या फिर इंटर पास है। एक सांसद ने तो अपने को महज साक्षर और एक अन्य से निरक्षर बताया। इससे ये बिल्कुल जाहिर होता है जिस तरह से किसी उम्मीदवार के दागी होने या करोड़पति होने से, अक्षर निरक्षर, पढ़ा लिखा नहीं पढ़ा लिखा होने से मतदाता की जो प्राथमिकता है वो प्रभावित नहीं होती। उसी तरह से शिक्षित हो या फिर कम शिक्षित, अशिक्षित हो, मतदान के बिहेवियर पे, मतदाता के बिहेवियर पे, वोटिंग बिहेवियर पे कोई असर नहीं पड़ता। ये बात तो स्पष्ट। अब आप कहेंगे साहब जब अंतर नहीं पड़ रहा तो काहे को खर्चा करना, हलफनामे में ये सब ड्रामा करने की क्या आवश्यकता है? नहीं, इस डेटा रिकॉर्ड को बंद नहीं किया जाना चाहिए और बंद करना भी ठीक नहीं है। इस नियम का मोटो तो ये था ना कि जनता को दिखाएं कि ये है, और वोट देना कि नहीं देना है तो जनता को तय करना था फिलहाल। लेकिन भारत में एक दलगत जो राजनीति का सिस्टम इतनी गहराई तक जड़ जमा चुका है कि जो वोटर्स है ना, उम्मीदवार के व्यक्तिगत गुण या दोष की ओर ध्यान देते ही नहीं। वे हमेशा पार्टी को देखते हैं, पार्टी के सर्वोच्च नेता को देखते हैं, मतदान करते हैं। ममता बनर्जी, राहुल गांधी, नरेंद्र मोदी, योगी आदित्यनाथ, तमाम। अच्छा, वो उनकी पार्टी, वोट दो। मतदाताओं के लिए पार्टी और सर्वोच्च नेता के बाद जो सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है वह होती है कि उम्मीदवार की जाति क्या है। अपनी जाति का है जी, लो। किस पार्टी का है जी, लो। तभी सभी पार्टियां सामाजिक समीकरण बैठाने पर जोर देती हैं। इस बात का ध्यान दिया आपने? कभी ये नहीं सुना होगा आपने कि किसी पार्टी ने टिकट देने का पैमाना यह बनाया हो कि साहब पढ़े लिखे हो, साफ सुथरी छवि है, सार्वजनिक जीवन में सक्रिय रहा है, तभी हलफनामा देकर के जानकारी देने की व्यवस्था के साथ साथ अगर पार्टी भी ना उम्मीदवार के गुण दोष को महत्व देना शुरू कर दे तो इन हलफनामों की थोड़ी सी इज्जत होनी शुरू हो जाएगी। तभी सांसद और विधानसभाओं की जो तस्वीरें हैं ना, उसमें ना कुछ आपको पॉजिटिव बदलाव देखने को मिलेगा। विश्लेषण का एक तरीका यह भी है। बहरहाल मैं फिर भी कहूंगा आपसे, अधिक से अधिक मात्रा में वोट दीजिए और लोगों को इनकरेज कीजिए और वोटिंग बिहेवियर को बदल के देखिए। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।